इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की कोशिश करें, इस दवा को तब तक लेते रहना महत्वपूर्ण है जब तक कि आपका डॉक्टर आपको न कहे, इसमें एक मूत्रवर्धक यानि की पानी की गोली होता है और यह आपको अधिक पेशाप कर देगा, बिस्तर पर जाने के चार हंटे के भीतर इस दवा को लेने से बचना सबसे अच्छा है इस दवा का अधिक से अधिक लाब प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से इस दवा का प्रयोग करें, भले ही आप अच्छा महसूस करें उच्छ रक्चाप के आम तोर पर कोई लक्षन नहीं होते हैं और य कित्सक से परामर्श करें यदि इन में से कोई भी आपको परिशान करता है या खराब हो जाता है या दूर नहीं होता है। मांस्पेशियों की कमजोरी, शुश्क मुह और अत्यधिक प्यास को दूर करने के लिए दवा लेते समय खूब सारे तरल पदार्ट पिएं। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीव या किद्नी की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा क कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं, विशेश रूप से वे जो उच्छ रक्ट चाप या हरदय की स्थिति का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको नियमित रूप से अपने रक्ट चाप गुर्दा समारोह, इलेक्ट्रोलाइट्स के स्तर और रक्ट शरकरा के स्तर की जाँच करवानी चाहिए, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर के नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.